sheikhchilli की कहानी कैसे नाम पड़ा? ऐसा कहा जाता है कि sheikhchilli का जन्म गरीब परिवार में किसी गांव में हुआ था। उसके पिता बचपन में ही गुजर गए थे, इसलिए उसकी मां ने उसकी परवरिश की थी। sheikhchilli की और मजेदार कहानियां सुननी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शेख की मां ने इस सोच से बेटे को पाला पोसा था कि वो बड़ा होकर कमाएगा और उनकी गरीबी भी दूर हो जाएगी। इसी सोच के साथ शेख की मां ने उसे पढ़ने के लिए एक मदरसे में डाल दिया। वहां मौलवी साहब ने शेख को पढ़ाया कि लड़का है तो खाता है और लड़की हुई तो खाती है। वैसे ही जैसे सलमान जाता है और सबरीना जाती है। इस बात को शेख ने अपनी बुद्धि में बैठा लिया। फिर एक दिन गजब हुआ जब गांव के एक कुएं में मदरसे की एक लड़की गिर गई। वो मदद के लिए जोर जोर से चिल्ला रही थी। शेख ने जब उसे कुएं में गिरा हुआ देखा तो वो दौड़कर अपने मदरसे के साथियों के पास आया और बोला, वो मदद के लिए चिल्ली रही है। शेख की इस बात को लड़के पहले तो नहीं समझे, लेकिन जब शेख उन्हें कुएं के पास ले गया तब सभी ने मिलकर लड़की को बाहर निकाला, लेकिन वो लगातार रो रही थी। उसको रोता हुआ देखकर शेख उसे समझाने लगा, देखो कैसे चिल्ली रही है, डरो नहीं, अब सब ठीक हो जाएगा। तभी किसी ने शेख से पूछा, शेख तू बार बार इसे चिल्ली चिल्ली क्यों कह रहा है? शेख ने कहा, अरे लड़की है तो चिल्ली ही तो कहूंगा न, लड़का होता तो कहता चिल्ला मत। शेख की बात सुनकर सभी हंसने लगे और उसे चिल्ली चिल्ली कहकर चिढ़ाने लगे। यही वो बात थी जिसके बाद से ही शेख का नाम sheikhchilli पड़ गया। इसके बाद भी sheikhchilli को समझ नहीं आया कि उसका मजाक क्यों उड़ा और सब उसे क्यों sheikhchilli कहने लगे, लेकिन इसके बाद शेख ने भी कभी अपना नाम बदलने के बारे में नहीं सोचा। कहानी से सीख, अगर हमें कोई कुछ सिखाता है तो उसे याद करना या रट्टा मारने का कोई फायदा नहीं है, बल्कि उसके मतलब को समझना जरूरी है। रट्टा मारने से तो बस sheikhchilli जैसा ही हाल होता है।